गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope सब बढ़िया हैं, खुश हैं, मजे में हैं। गाइस, जैसा कि आप सब लोगों को पता है, मैं कोमल अपने यूट्यूब चैनल पर आप लोगों को करवाती हूँ डेली मॉर्निंग मॉर्निंग में 9 A M sharp vocab show, जिसमें हम सीखते हैं डेली के पांच ऐसे इंपॉर्टेंट वर्ड जो आपके अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो बिना देर के शुरू करते हैं आज के पहले वर्ड से। पहला बहुत बढ़िया सा वर्ड आपकी स्क्रीन पर है अपब्रेड। अपब्रेड का मतलब होता है किसी को लताड़ना, किसी को डांट मारना, किसी की निंदा करना, किसी को दुत्कार देना, उसको कहते हैं अपब्रेड। अब ये वर्ड देखने में इतना आसान लग रहा है, बट इसको याद कैसे करें, मैं बता रही हूँ याद करने का तरीका। ब्रेड का मतलब चोटी होती है। अगर किसी की चोटी पकड़ के खींच के आप उसको लताड़ते हो, आप उसको डांट मारते हो, आप उसको बुरा भला कहते हो, तो ब्रेड ऊपर से ऊपर से ब्रेड पकड़ी और उसको डांटना शुरू कर दिया। सिनोनिम्स क्या होंगे? Rebuke, reproach, instigate, condemn, reprove. सबका मतलब होगा डांटना, लताड़ना, दुत्कारना, निंदा करना। और इसके एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे? बहुत प्यार से पेश आना, ठीक है, किसी की तारीफ करना, किसी को कॉम्प्लीमेंट करना, किसी किसी की प्रशंसा करना, जैसे कि praise, commend, compliment, acclaim and trust. Example देखेंगे। Without a doubt, my parents are going to upbraid me for not passing any of my classes this semester. बिना किसी शक के मेरे पेरेंट्स मुझे बहुत ज़्यादा डांट मारने वाले हैं क्योंकि इस सेमेस्टर में मैं कोई भी मेरा एग्ज़ाम पास नहीं करने वाला। गाइज, अगर ऐसी वीडियोस आपको डेली देखनी है तो मेक श्योर कि आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और इन सभी वीडियोस की पीडीएफ के लिए मेरा टेलीग्राम चैनल जो है English Warriors का, उसे आप फॉलो भी कर लें क्योंकि वहाँ पे आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स मिलने वाली हैं। Next, Jim often upbraid his wife for spending too much money at the mall. Jim generally प्राय अपनी वाइफ को डांट मारता रहता है क्योंकि वो मॉल में बहुत सारा पैसा खर्च कर देती है। तो जिम ने अपनी वाइफ की चोटी पकड़ी और उसे डांट मारना शुरू कर दिया। चोटी पकड़ी यानी कि अपब्रेड किया उसने अपनी वाइफ को। Next word we have on the screen is grim. Grim का मतलब होता है जब आप बिल्कुल सीरियस से रहते हो, ठीक है, दुखी रहते हो, उदास रहते हो, या कोई भी चीज़ बहुत जब डरावनी सी लगती है, बहुत भयानक सी लगती है, बहुत हिंसक सी लगती है। ग्रिम के काफ़ी सारे मीनिंग है। ग्रिम का मतलब जब आप बहुत सीरियस हो, सख्त हो, ठीक है, या बहुत डरावने से हो, या कोई चीज़ बहुत भयानक है। जैसे मैं कहूँ कि मैं एक ग्रिम फॉरेस्ट में गया, एक डरा डरावने घने भयानक जंगल में गया। मैं कहूँ आज एक ग्रिमी डे है, ग्रिम डे का मतलब एक उदासी भरा दिन है, ठीक है। तो सिनोनिम्स क्या होंगे? Ferocious, fierce, formidable, ghastly, gruesome, severe. सबका मतलब वही सेम है जो ग्रिम का है। एंटोनिम्स क्या होंगे? जब आप बहुत अच्छे मूड में हो, ठीक है, दिखने में बहुत अच्छे हो, व्यवहार में बहुत जेंटल हो, माइल्ड हो, खुश हो।
Amiable, benign, cheerful, gentle, happy. Example देखें, When Heather saw the grim look on her supervisor's face, she knew her job was in jeopardy. जब हैदर ने देखा कि उसके जो सुपरवाइजर है उसके फेस पे एक बहुत ही गुस्से वाला सा लुक था, ठीक है, डरावना सा लुक था, तो वो समझ गई कि उसकी जो जॉब है वो खतरे में है। नेक्स्ट वर्ड है एक्सटर्मिनेट। एक्सटर्मिनेट, इसको या एक्सटर्मिनेट का मतलब होता है किसी भी चीज को या तो बिल्कुल खत्म कर देना या बिल्कुल बर्बाद कर देना। अब इसको याद कैसे करें, टर्मिनेट। टर्मिनेट का मतलब होता है कैंसिल कर देना, टर्मिनेट का मतलब होता है कैंसिल कर देना, और एक्सटर्मिनेट का मतलब भी खत्म कर देना या बर्बाद कर देना। अब देखो, अब इसके synonyms abolish, annihilate, destroy, eliminate, eradicate, किसी भी चीज को पूर्णतः खत्म या बर्बाद कर देना। एंटोनिम्स क्या होंगे, किसी की शुरुआत करना, किसी की ग्रोथ में उसका सहायक बनना, ठीक है। Authorise, continue, retain, allow, enable, entitle, warrant. Example देखेंगे। First example is some people exterminate garden insects by spraying poison on the plants. बहुत से लोग जो बगीचे के कीड़े मकोड़े हैं उनको एक्सटर्मिनेट, उनको खत्म कर देते हैं, पूर्ण रूप से बर्बाद कर देते हैं, खत्म कर देते हैं प्लांट्स पर जहर डालकर। Next, there was an attempt to exterminate ethnic groups in the north of the country. Country के उत्तरी क्षेत्र में सारे एथनिक ग्रुप्स को जड़ से खदेड़ देने का, पूर्णतः बर्बाद खत्म करने देने का एक प्रयास किया गया। तो एक्सटर्मिनेट का मतलब है किसी को पूर्णतः बर्बाद कर देना या किसी चीज को बिल्कुल खत्म कर देना, जड़ से मिटा देना। नेक्स्ट वर्ड आपकी स्क्रीन पर अनकाउथ। अनकाउथ का मतलब होता है आवारा, गवार व्यक्ति, असभ्य, जिसको मैनर्स नहीं होते, जिसको पता नहीं कैसे बात करनी है, ठीक है, किसी से कैसे बिहेव करना है, कैसे उठना बैठना है, उसको कोई मैनर्स नहीं, उसको कहते हैं अनकाउथ, असभ्य, ठीक है। सिनोनिम्स क्या होंगे, barbarian, ill bred, discourteous, abrupt, uncivic, unmannerly, जिसमें मैनर्स नहीं है चीज़ों को लेके। एंटोनिम्स क्या होंगे, जो बहुत ही सभ्य है, जो बहुत ही मैनर्ड है उसमें, ठीक है, उसको बोलचाल का ढंग, कपड़े पहनने का ढंग, पर्सनैलिटी सब उसकी बहुत बढ़िया है, उसको कहेंगे civilised, polite, elegant, cultivated, cultural, complainant. Fine. इसका एग्जाम्पल देखेंगे। The uncouth young man didn't know which fork to use during the salad portion of the formal dinner. जो गवार सा व्यक्ति था, गवार सा नौजवान था, उसको ये नहीं पता था कौन सा फोक, कौन सा कांटा यूज करें डिनर के टाइम पे से पहले सलाद खाने के वक्त। जब वो सैलेड खा रहा था तो उसको पता ही नहीं था कि कौन सा फोक यूज करना है। तो अनकाउथ का मतलब होता है गवार व्यक्ति जिसमें मैनर्स नहीं होते, ठीक है। Next word we have on the screen is malice. Malice का मतलब होता है अपने मन में किसी के प्रति शत्रुता की भावना रखना, ठीक है, एनिमिटी की भावना रखना, द्वेष रखना, दुर्भावना रखना कि कैसे उसका बुरा हो जाए, कैसे मैं उसको नुकसान पहुंचा दूं, ठीक है, भगवान करे उस पर बिजली गिर जाए, इस टाइप की भावना रखते हो ना आप किसी के लिए, उसको कहते हैं मैलिस। जैसे स्कूल्स में होता था, जो टीचर हमें पसंद नहीं होते थे ना, हम उनके लिए ऐसे सोचते रहते थे। सिनोनिम्स देखो, एनिमोसिटी, बिटरनेस, एनिमिटी, टाइवनेस, एक्रीमोनी। और इसका एंटोनिम क्या होगा? जब आपके मन में किसी के प्रति बहुत अच्छी फीलिंग्स हो, दया की भावनाएं हो, जैसे कि काइंडनेस, फैंसी, अप्रिशिएट, अडोर और चेरिश। एग्जाम्पल देखेंगे, the ghosts are described as if they bear actual malice towards human. भूतों के बारे में ऐसे बताया जाता है कि वो ह्यूमंस के प्रति द्वेष भावना रखते हैं, शत्रुता की भावना रखते हैं। There certainly wasn't any malice in her comments. उसके कमेंट्स में ऐसी कोई शत्रुता की भावना जैसी बात तो नहीं लगी। तो मैलिस का मतलब होता है किसी के बारे में बुरा सोचना, किसी के बारे में बुरी फीलिंग्स रखना। अनकाउथ का मतलब होता है गवार व्यक्ति। एक्सटर्मिनेट का मतलब होता है किसी चीज को पूर्णतः बर्बाद या खत्म कर देना। ग्रिम का मतलब होता है जब आपकी कोई भी चीज़ को लेके सीरियस हो, उदास हो या बहुत गुस्से में हो। और लास्टली अपब्रेड का मतलब होता है किसी को लताड़ना, डांट मारना या उसकी निंदा करना। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक किए बिना मत जाना गाइस। आपका हर एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है ऐसा ही अच्छा कंटेंट आपके लिए बनाने के लिए। तो thanks for watching, keep sharing, take care.